Hello guys, welcome back to another video. आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं History के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बारे में। ये क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित प्रथम वास्तविक पुस्तक किसे माना जाता है? तो प्राचीन भारत से संबंधित प्रथम पुस्तक किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है ऑप्शन नंबर सी, राजतरंगिणी को प्राचीन भारत के इतिहास की प्रथम वास्तविक पुस्तक माना जाता है। बात करें राजतरंगिणी की, तो ये किसके द्वारा लिखित है? तो ये लिखी गई है कल्हण के द्वारा। और ये मुख्यतः किसके बारे में जानकारी देती है? तो ये मुख्यतः कश्मीर के बारे में जानकारी देती है। इसे भी ध्यान में रखेंगे, कश्मीर का जो इतिहास है इसी पुस्तक से हमें प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम भारतवर्ष नाम का उल्लेख किस अभिलेख से प्राप्त हुआ था? तो भारत का जो नाम है भारतवर्ष, ये सर्वप्रथम किस अभिलेख से प्राप्त हुआ था? तो ये हुआ था ऑप्शन नंबर बी, हाथी गुम्फा अभिलेख से। और बात करें कि हाथी गुम्फा अभिलेख ये किसका है, तो ये है कलिंग नरेश खारवेल का, जो उड़ीसा के साइड में कलिंग राजा थे खारवेल, इन्होंने वहाँ पर शासन किया था, वहीं से इनका एक अभिलेख मिला है हाथी गुम्फा अभिलेख। और इसी अभिलेख में भारत का नाम भारतवर्ष सर्वप्रथम देखने को मिलता है। नेक्स्ट पे चलते हैं, कहता है कौटिल्य के अर्थशास्त्र से किस वंश के इतिहास की जानकारी मिलती है? तो अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? ये कौटिल्य के द्वारा लिखा गया है, यानी कि विष्णुगुप्त के द्वारा इसे लिखा गया है अर्थशास्त्र, यानी कि चाणक्य के द्वारा लिखा गया है। और बात करें इसमें किस वंश के इतिहास की जानकारी मिलती है, तो ये लिखी गई थी मौर्य काल में, और इसे मौर्य वंश की, इससे मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें एक पुराण है विष्णु पुराण, उससे किस वंश की जानकारी मिलती है, तो विष्णु पुराण से भी मौर्य वंश की जानकारी मिलती है, इस बात को ध्यान में रखेंगे। और एक और पुराण है वायु पुराण, वायु पुराण से किस वंश की जानकारी मिलती है? वायु पुराण से मिलती है गुप्त वंश की जानकारी, इस बात को ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट पे चलते हैं, कहता है अरबी भाषा की पुस्तक किताब उल हिंद की रचना किसने की थी? तो ये पुस्तक जो किताब उल हिंद है ये किस भाषा में लिखी गई है? तो ये लिखी गई है अरबी भाषा में। और किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है ऑप्शन नंबर ए, अल बरूनी के द्वारा इसे लिखा गया है किताब उल हिंद को। इब्न बतूता ऑप्शन में है, तो इब्न बतूता की बात करते हैं। इसके यात्रा वृत्तांत का नाम हो जाता है रेहला, इसे याद रखेंगे, रेहला इसका यात्रा वृत्तांत हो जाता है। और बात करें कि ये कहाँ का यात्री था, तो ये मोरक्को से भारत में आया था। इसके बारे में ये प्रश्न पहले भी बन चुके हैं कि ये कहाँ का था, तो ये मोरक्को का यात्री था। और किसके काल में भारत आया था, तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के काल में भारत आया था। और मोहम्मद बिन तुगलक ने इसे दिल्ली का काजी भी नियुक्त किया था, इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। बात करें ह्वेनसांग की, तो ह्वेनसांग का जो भारत में रहा था ये छः सौ उनतीस से छः सौ तक भारत में रहा था। और इसके यात्रा वृत्तांत का नाम तो बहुत ही प्रचलित है, सी यू की इसके यात्रा वृत्तांत का नाम हो जाता है। और बात करें कि ये किसके समय पर भारत आया था ह्वेनसांग, तो ये हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। और इसी ह्वेनसांग ने हर्षवर्धन को एक उपाधि दी थी, किस चीज़ की? तो इसने हर्षवर्धन को शिलादित्य कहा था, तो इसने शिलादित्य की उपाधि हर्षवर्धन को दी थी। और बात करें ह्वेनसांग के उपनामों की, तो इसका उपनाम यात्रियों का राजकुमार, शाक्यमुनि और नीति का पंडित इसका उपनाम हो जाता है, ये भी याद में रखेंगे। और एक प्रसिद्ध चीनी यात्री एक और था जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया था, उसका नाम था फाहियान। इसके नाम को भी याद में रखेंगे। फाहियान का किसके शासनकाल में भारत आया था? तो ये आया था चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। कहता है सती प्रथा का प्रथम लिखित साक्ष्य किस अभिलेख से प्राप्त होता है? तो आपने इस प्रश्न को इस प्रकार से भी सुना होगा कि सती प्रथा का भारत में सर्वप्रथम प्रथम उल्लेख जो है किस अभिलेख से मिलता है? तो ये मिलता है ऑप्शन नंबर डी, एरण अभिलेख से हमें सती प्रथा का प्रथम लिखित साक्ष्य मिलता है भारत में, ये भी ध्यान में रखेंगे। और बात करें कि ये किसका है, तो ये भानुगुप्त का एरण अभिलेख है, इसे याद में रखेंगे। और कब का है, तो ये 510 ईस्वी का है, इसे ध्यान में रखना है। इसके डेट भी पूछी जाती है कि कब का है। नेक्स्ट है, वास्को डी गामा का स्वागत कलिकट बंदरगाह पर किसने किया था? बात करें वास्को डी गामा की, तो ये कहाँ का था? ये पुर्तगाल का यात्री था, पुर्तगाल का यात्री और व्यापारी था, इसे ध्यान में रखेंगे। और बात करें कि ये सर्वप्रथम भारत में कहाँ पहुँचा था, तो ये कलिकट बंदरगाह पर ही पहुँचा था। ये प्रश्न आ चुका है कि वास्को डी गामा सर्वप्रथम भारत में किस जगह पहुँचा था, वो पहुँचा था 17 मई 1498 को। इस बात को ध्यान में रखेंगे, कहाँ पहुँचा था, तो कलिकट बंदरगाह में पहुँचा था। और किसने इसका स्वागत किया था, तो वहाँ का एक राजा था कलिकट शासक जमोरिन ने इसका स्वागत किया था। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट पे चलेंगे। कहता है भारत में प्रथम पुर्तगाली फैक्ट्री की स्थापना कहाँ की गई थी? तो भारत में जो प्रथम पुर्तगाली फैक्ट्री थी ये लगी थी 1503 में, और कहाँ लगी थी, तो कोचीन में लगी थी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें कि पुर्तगालियों ने अपनी जो दूसरी फैक्ट्री थी, जो इनकी सेकंड फैक्ट्री थी, वो कहाँ लगी थी, तो वो लगी थी 1505 में, और कहाँ लगी थी, तो कोन्नूर में लगी थी। इस बात को ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है, नीले जल या शांत जल की नीति निम्नलिखित में से किसने अपनाई थी? तो ये ब्लू वाटर पॉलिसी, जिसे शांत जल की नीति या नीले जल की नीति कहा जाता है, ये किसके द्वारा अपनाई गई थी? ये अपनाई गई थी option number C Francisco de Almeida के द्वारा, जो कि पुर्तगाली वायसराय होता है भारत में। और भारत में ये पुर्तगाल का प्रथम वायसराय होता है। कब से कब तक, तो 505 से 509 तक ये भारत में पुर्तगालियों का प्रथम वायसराय होता है। इस बात को ध्यान में रखेंगे और इसी के द्वारा नीले या शांत जल की नीति को चलाया गया था। नेक्स्ट है 1510 ईस्वी में गोल गोवा को बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से किसने छीना? तो ये प्रश्न तो बहुत बार बनता है कि गोवा को बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से कब छीना गया था? तो 1510 में छीना गया था। अब पूछ रहा है कि किसके द्वारा छीना गया था? तो ये छीना गया था option number B Alfonso de Albuquerque के द्वारा, जो कि पुर्तगालियों का भारत में वास्तविक संस्थापक माना जाता है। पुर्तगाली शक्ति का भारत में इसे वास्तविक संस्थापक माना जाता है अल्फांसो द अल्बुकर्क को। और इसी ने जो यूसुफ आदिल शाह था, जो कि बीजापुर का शासक था, उससे गोवा को छीना था 1510 में। इस डेट को ध्यान में रखेंगे। और इसे अल्बुकर्क को जैसे बात करी कि इसने क्या किया था कि इसको पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक माना जाता है भारत में। और 1511 में इसी अल्बुकर्क ने क्या किया था कि दक्षिण पूर्व एशिया की जो महत्वपूर्ण मंडी थी जिसका नाम था मलका, तो इस मलका पर भी इसने अधिकार कर लिया था। और 1515 में इसने हॉर्मुज पर भी अधिकार कर लिया था। ये हॉर्मुज कहाँ पड़ता था? तो ये पड़ता था फारस की खाड़ी में स्थित था और इसने वहाँ पर भी अपना अधिकार कर लिया था 1515 में। तो इस बात को ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है, अंग्रेजों ने सूरत में अपनी पहली फैक्ट्री किसकी अनुमति से स्थापित की थी? तो अंग्रेजों ने जो पहली फैक्ट्री कहाँ लगाई थी? तो ये लगाई थी सूरत में। और किसकी अनुमति से लगाई थी? तो ये लगाई थी ऑप्शन नंबर सी, जहांगीर की अनुमति से इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री लगाई थी अंग्रेजों ने सूरत में। नेक्स्ट है, फ्रांसिस्को द अल्मेडा निम्नलिखित में से किस यूरोपीय कंपनी के प्रथम वायसराय के रूप में भारत आया था? तो फ्रांसिस्को द अल्मेडा इसकी बात पहले ही कर चुके हैं। तो ये किसका, किसके वायसराय के रूप में भारत आया था? तो ये आया था पुर्तगालियों के प्रथम भारत के वायसराय के रूप में, यानी कि ये पुर्तगालियों का भारत में प्रथम वायसराय था। और कब से कब तक रहा? तो 1505 से 1509 तक इसका शासनकाल था, याद रखेंगे। और इसी ने क्या किया था? नीले या शांत जल की नीति को अपनाया था। नेक्स्ट है, भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। तो इस प्रश्न को भी हम पहले ही देख चुके हैं, किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है अल्बुकर्क को। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, इसे ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है, किस शासक ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापारिक सुविधाओं वाला एक फरमान जारी किया था? तो इसमें से किस शासक ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापारिक सुविधाओं वाला फरमान जारी किया था? तो ये किया था ऑप्शन नंबर सी, फर्रुखसियर ने जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापारिक सुविधाओं वाला फरमान जारी किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे मद्रास के संस्थापक के रूप में जाना जाता है?
तो जो मद्रास का संस्थापक माना जाता है वो माना जाता है option number A, Francis Day को मद्रास का संस्थापक माना जाता है। और अगर बात करें कि कलकत्ता का संस्थापक किसे माना जाता है, तो कलकत्ता का जो संस्थापक है उस वो माना जाता है जॉब चार्नॉक को, इसे कलकत्ता का संस्थापक माना जाता है। जेरोल्ड अग्नियार की बात करें तो इसे बम्बई का संस्थापक माना जाता है। कई बार संस्थापक भी आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो इनको ध्यान में रखना। नेक्स्ट है 1746 से 48 के मध्य प्रथम कर्नाटक युद्ध किन दो यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों के मध्य में हुआ था? तो ये हुआ था अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जो फर्स्ट कार्नेटिक वॉर थी वो किस किस के बीच में हुई थी? अंग्रेज और फ्रांसीसियों को फ्रांसीसियों के बीच में। कब से कब तक? 1746 से 48 के मध्य में, इसको ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है अंग्रेजों ने निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में वांडीवाश के युद्ध में फ्रांसीसियों को हराया था? तो फ्रांसीसियों को अंग्रेजों ने वांडीवाश के युद्ध में हरा दिया था। कब? 1760 में वांडीवाश के युद्ध में अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को हरा दिया था। और किसके नेतृत्व में हराया था? तो ये हराया था ऑप्शन नंबर बी आयरकूट के नेतृत्व में। इसका नाम सर आयरकूट भी देखने को मिलता है। इसी के नेतृत्व में अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को वांडीवाश के युद्ध में 1760 में पराजित कर दिया था। नेक्स्ट है द्वितीय कर्नाटक युद्ध का कारण निम्नलिखित में से क्या था? तो द्वितीय कर्नाटक युद्ध जो हुआ था, सेकंड कर्नाटिक वॉर, ये जो माना जाता है किसके कारण हुई थी? तो ये हुई थी फ्रांसीसियों तथा ब्रिटिश कंपनियों द्वारा क्रमशः हैदराबाद और कर्नाटक के विवादास्पद उत्तराधिकारियों को समर्थन देना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसे ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है प्रथम कर्नाटक युद्ध के बाद अल आक्सा ला सेपेल की संधि के बाद निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र अंग्रेजों को वापस कर दिया गया? तो जो प्रथम कर्नाटक युद्ध था जो 1746 से 48 के बीच में चला, इसके बाद एक संधि होती है आक्सा ला सेपेल की संधि। इसके बाद अंग्रेजों को जो है मद्रास को वापस कर दिया गया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है फ्रांसीसी सरकार ने निम्नलिखित में से किस कारण डुप्ले को वापस बुला लिया था? तो ये जो डुप्ले था ये लड़ रहा था दूसरे कर्नाटक वॉर में फ्रांस की तरफ से और अंग्रेजों से ये हार जाता है। इसी के कारण यहाँ पर right answer option number B हो जाता है। द्वितीय कर्नाटक युद्ध के में डुप्ले की हार के कारण फ्रांसीसी सरकार ने डुप्ले को वापस बुला लिया था। नेक्स्ट है अंग्रेजों को निम्नलिखित में से किस मुगल शासक के शासनकाल में सूरत, मछलीपट्टनम तथा विशाखापट्टनम के कारखानों से अपने अधिकार खोने पड़े थे? तो इन अंग्रेजों ने कब सूरत, मछलीपट्टनम तथा विशाखापट्टनम के कारखानों से हाथ धो पर धो दिया था, किसके शासनकाल में? तो ये हुआ था औरंगजेब के शासनकाल में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा History के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बारे में। आज हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखा, ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थे तो इनको हमने देखा। इसी प्रकार से हम ज्योग्राफी और अन्य भी सब्जेक्टों को भी कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, ना आए तो डिसलाइक कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा और चैनल के अबाउट सेक्शन में भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।